और सभी को जानकारी है कि संसद के नए भवन का जो है कल उद्घाटन होने वाला है। उससे पहले विपक्ष का हमला लगातार जारी है। संसद के नए भवन को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी एक बड़ा बयान दिया है। नीतीश कुमार ने कहा कि नए संसद भवन की अब कोई जरूरत ही नहीं थी।
बिहार के मुख्यमंत्री ने कहा है कि पुराने संसद भवन में ही बदलाव करना था। उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि मोदी सरकार इतिहास को बदलना चाहती है। नीतीश कुमार ने कहा है कि इतिहास को खत्म करने की कोशिश हो रही है।
विधानसभा का कोई बोल रहा है आज जो हम उसका करवाए वो तो मेरे साथ ही न था जी, तब भूल गया कि जो चीज की कमी थी उसी बिल्डिंग का ना हम बढ़ाए हैं, नया थोड़े बनाए नया थोड़े ही बनाए हैं, नया असेंबली का कोई भवन बनाए हैं। हम लोग तो उसी का एक्सपेंशन किए हैं ना। तो आप जानते हैं कि जो भी कमेटी बनती थी उनको बैठने की जगह नहीं थी, तो सबका एक्सपेंशन करके सबके कम, कब कोई बैठने का जगह बनाए। तो कौन चीज कह रहा है भाई, साथ ही था, हम जो बनाए तो भूल गया है। अब भूल इसलिए गया है कि अभी जो लीडर है वो चाहते हैं सब चीज को बदल दो, और क्या हो गया इसीलिए।
आपको जानकारी दे दें कि कल यानी कि 28 मई को नई संसद भवन का जो उद्घाटन किया जाएगा और वहीं पर पीएम मोदी इसका उद्घाटन करेंगे। नई संसद भवन कैसी है, अंदर से कैसी दिखती है, इसकी जो तमाम तस्वीरें हैं वो भी अब सामने आ चुकी हैं। संसद की जो भव्यता है भारत की सांस्कृतिक विरासत की एक अनूठी मिसाल है।
वहीं कल सेंगोल को भी नई संसद में स्थापित किया जाएगा। लोकसभा स्पीकर की कुर्सी के बगल में से स्थापित किया जाएगा। नई संसद का उद्घाटन की जो रस्म है कल सुबह से ही शुरू हो जाएगी और संसद के नए भवन की तस्वीर भी सामने आई है।
तमाम तस्वीरें आपके टेलीविजन स्क्रीन पर अलग-अलग तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। भव्य और दिव्य संसद के अंदर की जो तस्वीर है वो भी आपको दिखा दिखा रहे हैं। पहली झलक है ये संसद भवन के अंदर की। साथ ही साथ तमिलनाडु से जो है पुजारी आए हैं। बताया जा रहा है कि दक्षिण भारत के तर्ज पर जो सं, जो वहाँ की संस्कृति है वहाँ के हिसाब से इसका जो शुभ स्थापना है वो सेंगोल की वहाँ पे की जाएगी। नई संसद भवन का चूंकि कल उद्घाटन है, कल सुबह से ही जो तमाम कार्यक्रम है वो शुरू हो जाएंगे।
सेवानिवृत्त नौकरशाहों, पूर्व सैन्य अधिकारियों और शिक्षाविदों सहित 270 प्रतिष्ठित नागरिकों ने शुक्रवार को एक खुला पत्र जारी किया। इसमें 88 रिटायर्ड नौकरशाह, 100 रिटायर्ड आर्मी अफसर और 82 एकेडमिक जगत के लोग शामिल हैं, जिसमें 28 मई को नए संसद भवन के उद्घाटन का बहिष्कार करने के लिए विपक्षी दलों की तीखी आलोचना की गई है। पत्र में कहा गया है कि जो लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा संसद के उद्घाटन का बहिष्कार कर रहे हैं, उन्हें यह समझ में नहीं आ रहा है कि वे कैसे हैं जो लोकतंत्र की आत्मा को चूस रहे हैं।
इस पत्र पर हस्ताक्षर करने वालों में एनआईए के पूर्व निदेशक योगेश चंद्र मोदी, पूर्व डीजीपी एसपी वैद्य, बीएल वोहरा, विक्रम सिंह और पूर्व राजदूत भास्वती मुखर्जी जैसे नौकरशाह शामिल हैं। पत्र से पहले सुप्रीम कोर्ट ने उद्घाटन के मसले पर लाई गई याचिका पर याचिकाकर्ता को फटकार लगाई और जुर्माना लगाने की चेतावनी तक दे डाली।
संसद में कल स्थापित होने वाले।